सो हेलो एवरीवन, मैं हनी कुमार शर्मा, आप सभी का लॉजिकल रीजनिंग मेंटोर, और आप सभी के सामने मैं हाजिर हूं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन लेकर, जो कि है things to carry in exam hall. ऐसी कौन-कौन सी चीज हैं जो आपको Exam Hall में लेकर जानी है, अदरवाइज आप कुछ भी उठाकर ले जाएंगे तो बाद में आपको प्रॉब्लम होगी ना, तो वो प्रॉब्लम से बचने के लिए ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चलिए यहां पे अब हम देखेंगे चेकलिस्ट में आपके पास में क्या-क्या होना चाहिए। चेकलिस्ट में सबसे पहले आपके पास में होना चाहिए आपका एडमिट कार्ड, जिसको प्रिंट कॉपी में होना चाहिए, वो आपके पास प्रिंट कॉपी, एडमिट कार्ड जो है वो प्रिंटेड होना चाहिए, प्रिंटेड कॉपी, ठीक है, यानी कि हार्ड कॉपी आपके पास में होना चाहिए। वैलिड आईडी प्रूफ होना चाहिए, ओरिजिनल आपके पास होना चाहिए, साथ में एक फोटोकॉपी भी होना चाहिए। Passport size photograph if needed, we need two photographs there. Water bottle transparent होना चाहिए। पेन, आप पेन कैसा लेके जा सकते हैं, ब्लू या ब्लैक कलर का बॉल पॉइंट पेन आप लेकर के जा सकते हैं अपने एग्जाम सेंटर पे, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें things not to carry in exam centre, तो कौन-कौन सी ऐसी चीजें जो आप एग्जाम सेंटर पे नहीं लेकर के जाएंगे, वो चीजें हैं वॉचेस, वॉचेस वहां पे बिल्कुल भी अलाउ नहीं है, ठीक है। कैलकुलेटर्स, भैया एग्जाम देने जा रहे हो, एग्जाम वहां पे तुम्हें हिसाब नहीं लगाना, तो वहां पे आपको कैलकुलेटर नहीं लेके जाना, आपको वॉचेस नहीं लेके जानी है। रफ शीट नहीं, वो भी नहीं लेकर के जानी है, क्योंकि वो प्रोवाइडेड बाय एग्जाम सेंटर, वो आपको एग्जाम सेंटर में मिल जाएंगी सभी रफ शीट्स, जितनी भी आपको नीड होगी उतनी आपको प्रोवाइड करा दी जाएंगी वहां पे, ठीक है। अगर इसके बाद हम बात करें वैलिड आईडीज की, कौन-कौन सी यहाँ पे वैलिड आईडीज होती हैं जो आप एग्जाम सेंटर पे लेकर जा सकते हैं। आपका पैन कार्ड हो गया, ड्राइविंग लाइसेंस है आपका, इंडियन पासपोर्ट है, आधार कार्ड, इन चारों में से आप किसी को भी as a valid ID proof वहां पर लेकर जा सकते हैं, ठीक है, जो आपको एग्जाम सेंटर पे एग्जाम टाइम पे दिखाना पड़ेगा। दूसरी अगर आगे मैं बात करूं थिंग्स टू नोटेड, अब आपको कौन-कौन सी चीजें हैं जिनका ध्यान रखना पड़ेगा, क्योंकि देखो ये चीजें इसलिए ध्यान रखनी पड़ेंगी क्योंकि जब आप एग्जाम देने चाहते हो तो आपको एग्जाम सेंटर पे बिफोर थर्टी मिनट्स पहुंचना होगा। एग्जाम टाइम से कम से कम कितना टाइम पहले आपको पहुंचना होगा, कम से कम भी नहीं तो आपको वहां पर आधे घंटे या एक घंटे पहले पहुंचना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि देखिए exam date आप वहां पे चेक कर लीजिएगा आपके फॉर्म में exam date क्या है, रिपोर्टिंग टाइम आप अपना चेक कर लीजिएगा किस टाइम आपका एग्जाम है, उससे एक घंटे पहले आपको वहां पे पहुंचना है, क्योंकि गेट क्लोजिंग टाइम पे अगर आप पहुंचोगे तो कई बार एंट्री नहीं दी जाती है। तो जैसे कि आप बहुत सारे वीडियोस देखते होंगे, आपके साथ में वो प्रॉब्लम ना हो, उससे अगर बचना है तो आपको गेट, गेट, अ, क्लोजर टाइम से पहले पहुंचना होगा। लोकेशन आप अपना देख लीजिएगा कि किस जगह आपका एग्जाम है, पहले से ही जाके लोकेशन चेक कर लीजिए, ठीक है। और पेपर की लैंग्वेज आप सेलेक्ट कर लीजिएगा, कौन सी लैंग्वेज आप देना चाहते हैं, मराठी, हिंदी, इंग्लिश, कौन सी जो भी लैंग्वेज आपने चूज करी है वहां पे आप अपने फोटो एंड सिग्नेचर भी वहां पे देख सकते हैं, फोटो एंड सिग्नेचर, ये सभी चीजों का आपको वहां पर ध्यान रखना है, ठीक है बच्चा लोग। सो चलिए, wish you all the very best for MHCET 2024 aspirants. सब लोग बहुत अच्छे से एग्जाम कीजिएगा। सो मैं और मेरी पूरी टीम की तरफ से आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं। All the very best, thank you.